अभी पिछले हपते ही मैं ठाने और मुंबे गया था। यहां मेट्रो समेथ तीस हजार करोड के पोजेश के सुभारम का अवसर मुझे मिला। इसके पहले भी अलग अलग जिलों में हजारों करोड की विकास परियोजनाएं शुरू हुई हैं। कई शहरों में मेट्रो का विस्तार किया जा रहा है। कहीं एरपोर्ट को अपग्रेड किया जा रहा है। तो कहीं सडकों और हाइवे से जुड़े प्रोजेक्स तेज गती से आगे बढ़ रहे हैं। इंफ्रास्रक्टर, सोलर एनरजी, टेक्स्टाइल पार्क से जुड़ी परियोचनाएं लौंच की गई हैं। किसानों, पसुपालों को के हीत में नई पहल की गई हैं। महराष्ट में देश के सबसे बड़े कंटेनर पोर्ट, वधावन पोर्ट की नीव रखी गई हैं। महराष्ट के इतिहास में इतनी तेज गती से इतने बड़े स्केल पर अलग अलग शेत्रों में कभी भी विकास नहीं हुआ। हाँ, ये बात अलग है कि कॉंग्रेस के राज में इतनी ही तेज गती से इतने ही स्केल पर अलग अलग शेत्रों में ब्रस्टाचार जरूर होता था। भाई और बेहनों, कुछ दिन पहले ही हमने मराटी भाषा को अभिजात भाषा का दर्जा दिया। जब एक भाषा को उसका गवरों मिलता है, तब सिर्फ शब्द नहीं, बलकि पूरी पीडी को नए बोल मिलते हैं। करोडो मराठी मानूस का दसको पुराना सपना पूरा हुआ। महराष्ट के लोगों ने जगह जगह इसकी खुशी मनाई। आज महराष्ट के गाउं गाउं से मुझे खुशी के संदेश भी भेज रहे हैं। महराष्ट के लोग अपने संदोशों में मराठी को अभिजाद भाषा का दर्जा देने के लिए मुझे धेर सारे धन्यवाद दे रहे हैं। लेकिन मैं बताना चाहता हूं ये काम मैंने नहीं आप सबके आशिरवाद ने किया है। महराष्ट के विकास का हर प्रयास। चत्रपति सिवाजे महराच, बाबा साब अमबेड कर, जोती बाप फुले, सावित्री बाई फुले, जैसी विभूतियों के आशिरवाद से हो रहा है। साथियों, अभी कल ही हर्याना और जम्मु कश्मिर के चुनाव परनाम आए है। हर्याना ने बता दिया है, देश का मूड क्या है, मिजाज क्या है। दो बार कारकाल पूरा करने के बाद लगातार तीसरी बार चुनकर आना अईतिहासिक है। कॉंग्रेस का पूरा इको सिस्टीम, अर्बन नकसल का पूरा गिरो जनता को गुमराह करने में जुटा था। लेकिन कॉंग्रेस की सारी साजी से द्वस्त हो गई। उन्होंने दलीतों के बीच जुट फैलाने की कोशिश की, लेकिन दलीत समाज ने इनके खतरनाग इरादों को भांप लिया। दलीतों को ऐसास हो गया कि कॉंग्रेस उनका आरक्षन चीन कर अपने वोट मेंग को माटना चाहती है। आज हरियाना के दलीत बर्ग ने बीजेपी को रिकॉर्ड समर्थन दिया है। हरियाना के OBC, बीजेपी के विकास कारियों को देखकर उसके साथ है। कॉंग्रेस ने किसानों को भड़काया, लेकिन किसानों को पता है कि उसे उसे फसलों पर MSP किसे ने दी। हरियाना के किसान, बीजेपी की किसान कल्यान योजनाओं से खुश है। कॉंग्रेस ने युवाओं को टार्गेट किया और अलग-अलग तरीके से उन्हें भड़काने की कोशिश की। लेकिन हरियाना के नौजवान हमारी बहने बेटियां अपने उजवल भविश के लिए भाजपाप पर ही भरोसा कर रहे हैं। कॉंग्रेस ने सारे हतकंडे अपनाएं लेकिन हरियाडा की जनता ने दिखा दिया वो अब कॉंग्रेस और अर्बन नक्सल के नफरती शडियंत्रों का शिकार नहीं होने वाले। साथियों, कॉंग्रेस हमेशा बाटो और सत्ता पाओ के फॉर्मिले पर चली है। कॉंग्रेस ने बार बार ये सित्य किया है कि वो एक गैर जिम्मेदार दल बन गया है। वो अभी भी देश को बांटने के लिए नए नए ने नेरेटिव घट रही है। कॉंग्रेस समाज को बांटने का फॉर्मिला लाती रहती है। कॉंग्रेस देश के मतदाताओं को गुम्रा करने से बाज नहीं आ रही है। कॉंग्रेस का फॉर्मूला साफ है कि मुसल्मानों को डराते रहो, उनको भाय दिखाओ, उनको वोट बेंक के कंवर्ट करो और वोट बेंक को मजबूत करो। कॉंग्रेस के एक भी नेता ने आज तक कभी नहीं कहा कि हमारे मुसलिम भाई बहनों में कितनी जातियां होती है। मुसलिम जातियों की बात आते ही कॉंग्रेस के नेता पर मुँपर ताला लगा कर बैठ जाते हैं। लेकिन जब भी हिंदू समाज की बात आती है, तो कॉंग्रेस उनकी चर्चा जाती से ही शुरू करती है। कॉंग्रेस की नीती है हिंदूओं की एक जाती को दूसरी जाती से लड़ाओ, कॉंग्रेस जानती है कि जितना हिंदू पटेगा उतना ही उसका फाइदा होगा, कॉंग्रेस किसी भी तरीके से हिंदू समाज में आग लगाए रखना चाहती है, ताकि वो उस पर राज नितीग रोटियां सेखती नहीं, भारत में जहां भी चुना होते हैं, वहां कॉंग्रेस यही फॉर्मूला लागू करती है, अपना वोट बेंग पक्का करने के लिए, कॉंग्रेस समाज में जहर घोलने के हर हद कंडे अपना रही है, कॉंग्रेस पुरी तरह से सांप्रदाइक और जाती वाद का चुनाव लड़ती रहती है, हिंदू समाज को तोड़ कर उसे अपनी जीत का फॉर्मूला बनाना, यही कॉंग्रेस की राजनिती का आधार है, कॉंग्रेस भारत के सर्वजन हिताए, सर्वजन सुखाए की भावना का दमन कर रही है, सनातन परंपरा का दमन कर रही है, जिस कॉंग्रेस ने इतने वर्षों तक देश पर राज किया, वो सत्ता में वापस के लिए इतनी बैचैन है, कि हर रोज नफरत की राजनिती कर रही है, कॉंग्रेस की पुरानी पीडी के नेता भी बेबस है, और सहाय है कि उनकी इस पार्टी की क्या स्थिती हो गई है, कॉंग्रेस की ये स्थिती होने वाली है, कॉंग्रेस नफरत फैलाने की सबसे बड़ी फैक्टरी बनने वाली है, ये गांधी जी ने आजादी के बाद ही समझ लिया था, इसलिए ही गांधी जी ने कहा था कि कॉंग्रेस को खत्म कर देना चाहिए, कॉंग्रेश खुद खत्म नहीं हुई लेकिन आज देश को खत्म करने पर तुली हुई है इसलिए हमें सावधान रहना है सतर्क रहना है साथियों मेरा पक्का विश्वास है समाज को तोड़ने की आज जो कोशिच हो रही है ऐसी हर साजिश को महराष्ट के लोग नाकाम करके रहेंगे महराष्ट के लोगों को देश के विकास को सर्वो पर ही रखते हुए एक जुट होकर बीजेपी महायुति के लिए वोट करना है या पिक्षा मोठा विजय मिलवाए चाहे साथियों पिछले दस वर्ष में हमने देश के विकास के लिए आधुनिक इंफ्रा बनाने का एक महा यगन शुरू किया है आज हम सिर्फ बिल्डिज नहीं बना रहे हैं हम एक स्वस्थ और सम्रुद्ध महराश्टा की नीव रख रहे हैं एक साथ दस नए सरकारी मेडिकल कॉलेजों की शुरूवात ये केवल दस नए समस्थानों को तैयार करना नहीं है ये लाखों लोगों के जीवन को बहतर बनाने का महा यग्य है ठाने, अंबरनात, मुंबई, नासीक, जालना, बुल्धाना, हिंगोली, वाशीम, अमरावती, भंडारा और गडचिरोली ये मेडिकल कॉलेट इन सभी जिलों में और आसपास के क्षेत्रों में लाखों परिवारों की सेवा का केंद्र बनेंगे इनके चलते महाराष्ट में नौसो मेडिकल सीटे बढ़ रही हैं अब महाराष्ट में मेडिकल सीटों की संख्या लगभाग 6,000 हो जाएगी इस बार लाल के लिए से देश ने संकल पलिया है कि मिडिल क्लास में मेडिकल लाइन में मेडिकल लाइन में 75,000 नई सीटे जोड़ी जाएगी आज का ये आयोजन इसी दिशा में भी बड़ा कदम है साथियों हमने मेडिकल सिख्षा को सूलब बनाया है इससे महारास्त के युवाओं के लिए नए अवसरों के दरवाजे खुल गए हमारे गरीब और मद्यमबर के जादा से जादा बच्चे डॉक्टर बने उनका सपना पूरा हो ये हमारी सरकार की प्राथिक्ता है एक समय में इस तरह की पढ़ाई के लिए मात्रु भाषा में किताबे ना होना भी बड़ी चुनोती थी हमने महाराष्ट के युवाओं के हितों को ध्यान में रखते हुए ये भेजभाव भी खत्म किया है अब महाराष्ट के युवाओं मराथी भाषा में मेडिकल की पढ़ाई कर पाएंगे मराथी भाषा में पढ़कर वो डॉक्टर बनने का सपना पूरा करेंगे साथियों जीवन को आसान बनाने का हमारा प्रयास गरीबी के खिलाब रराय का बहुत बड़ा माध्यम है कॉंग्रेज जैसी पार्टियों ने तो गरीबी को अपनी राजनिती का इंदन बना रखा था इसलिए वो गरीब को गरीब बनाए रखती थी लेकिन हमारी सरकार ने एक दसक के भीतर भीतर पचीश करोर लोगों को गरीबी से निकाला है और देश में स्वास्त सेवाओं का काया कल्प इसका एक बड़ा आधार बना है आज हर गरीब के पास मुप्त इलाज के लिए आईश्मान काड है अब सभी देश वास्तियों में जो भी सत्तर के उपर के हैं अब सत्तर साल की उम्र के बुजुर्गों को भी मुप्त इलाज मिल रहा है जन आउशदी केंद्रों पर बेहत कम कीमत पर जरूरी दवाईयां मिल रही है हाट मरीजों के लिए स्टेंट 80-85% तक सस्ते किये गए हैं हमने कैंसर के इलाज की लिए जरूरी दवाईयों के लिए उसके दाम भी कम किये हैं सरकारी मेडिकल कॉलेजों और अस्पतालों के संख्या बढ़ने से भी इलाज सस्ता हुआ है आज गरीब से गरीब देशवासी को मोदी सरकार ने सामाजीक सुरक्षा का मजबुत कवच दिया है साथियों दुनिया किसी देश में तभी विस्वास करती हैं जब वहां का युवा आत्म विस्वास से भरा होता है आज युवा भारत का आत्म विस्वास भारत के उजवल भविश्की नई कहानी है दुनिया के बड़े बड़े देश आज भारत को मानव संसाधन के बड़े केंद्र के रुप में देख रहे हैं हमारे युवाओं के पास पूरी दुनिया में सिख्षा स्वास्थ से लेकर स्वाफ़ पेर तक हर क्षेत्र में अपार आउसर है इसलिए हम अपने युवाओं को ग्लोबल स्टैंडर के मुताबिक स्किल्ड बना रहे हैं आज हम माहराट में विद्या समिक्षा केंद्र जैसे प्रकल्प भी शुरू कर रहे हैं आज हमने मुंबई में इंडियन इंस्टिटूट अब स्किल्स का शुभारम भी किया है इसमें युवाओं को फ्यूचर ओरियन्टेट ट्रेनिंग मिलेगी उनके टैलेंट को बजार की डिमांड के मुताबिक आगे बढ़ाया जाएगा हमारी सरकार ने युवाओं को पेड इंटर्शिप देने की शुरुआत भी की है